हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी को नमस्कार। तो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। स्टूडेंट्स, आइए दो मुद्दे पर बात कर लेते हैं। पहला पॉइंट आपका ये रहेगा स्टूडेंट्स, काफ़ी स्टूडेंट्स की कॉल आई है मेरे पास, मैसेज आए हैं और वो पूछ रहे हैं कि स्टूडेंट्स जो रिज़ल्ट अभी आएगा, टेंथ क्लास का रिज़ल्ट आ चुका है, अभी ट्वेल्थ का रिज़ल्ट जो आएगा उसका जो परसेंटेज है, उसकी जो वेटेज है, कितनी ऐड होने वाली है। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं, cbse ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि इसकी परसेंटेज अभी कितनी ऐड होगी, थर्टी होगी, ट्वेंटी फाइव होगी या फिर फिफ्टी परसेंट ऐड होगी, अभी कुछ भी ऐसा नहीं बताया है। इसलिए प्लीज़ आप कंफ्यूज न हो और न ही आप किसी और के बातों में आओ। मैं आपको बताना चाहूँगा, सेकंड टर्म और फर्स्ट टर्म का जो फाइनल रिजल्ट बनेगा उसके बेस पे ही cbse डिसाइड करेगी कि कितना परसेंटेज रिजल्ट फर्स्ट टर्म का ऐड होने वाला है। ओके स्टूडेंट्स, तो उम्मीद है यह पॉइंट आपको क्लियर हो गया। अभी हम सेकंड पॉइंट जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है उस पर हम डिस्कस कर लेते हैं। आपको बताना चाहूँगा स्टूडेंट्स, कल या परसों में ट्वेल्थ क्लास cbse का रिजल्ट आने वाला है फर्स्ट टर्म का, 2021 रिजल्ट कहलाएगा ये। तो स्टूडेंट्स आपको बता दूं, रिजल्ट आने से पहले आपको करना क्या है। आपको करना क्या है स्टूडेंट्स, जो cbse ने आंसर की अपलोड की थी सभी पेपर की, जो कि मैंने अपने KD chemistry चैनल पे भी अपलोड कर रखी हैं, आप उन पे देख सकते हो। तो उन आंसर की के अकॉर्डिंग स्टूडेंट्स आप अपना रिजल्ट तैयार कर लीजिए, मेंटेन कर लीजिए। मैं बताना चाहूँगा, फॉर एग्जांपल Chemistry की जो आंसर की है, फिजिक्स की जो आंसर की है, बायोलॉजी की आंसर की है, मैथ की, इंग्लिश की, जो भी सब्जेक्ट है, आर्ट के स्टूडेंट्स है वो आर्ट की अपने आंसर की क्या कर लेंगे, मैच कर लेंगे और उस आंसर की के अकॉर्डिंग अपना रिजल्ट मेंटेन कर लेंगे, कितने क्वेश्चन ठीक है, कितने रॉन्ग है, और वो अलग से आप अपनी नोटबुक में नोट कर लोगे। तो उससे फ़ायदा क्या होने वाला है सुन लीजिए। फ़ायदा ये होगा स्टूडेंट्स, क्योंकि हाल ही में अभी टेंथ क्लास का जो रिजल्ट आया है वो आंसर की के अकॉर्डिंग काफ़ी बच्चों का नहीं आया है। इशू मुझे नहीं पता क्या हो सकता है, हो सकता है इशू ये हुआ होगा कि उन्होंने जो सर्कल डार्क किए थे वो गलत कर दिए, या फिर अल्फ़ाबेट जो लिखे हैं वो गलत भर दिए हों, कुछ भी रीज़न हो सकता है। लेकिन स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहूँगा, इस प्रकार के डाउट अगर आप दूर करना चाहते हो तो आप पहले ही, रिजल्ट आने से पहले ही आंसर की के अकॉर्डिंग अपना रिजल्ट बना के और अलग से नोटबुक में नोट कर लो, बिकॉज जब रिजल्ट आएगा तो आप उस रिजल्ट को, आंसर की वाले रिजल्ट को, जो आपका रिजल्ट आने वाला है उसके साथ मैच कर लोगे।
अगर उसी के अकॉर्डिंग रिजल्ट आ जाता है तब तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं आता है स्टूडेंट्स तो आप cbse को चैलेंज कर सकते हो और उसके लिए cbse कुछ पैसे लेके, मान लीजिए आंसर, आप पूरी आंसर शीट चाहते हो तो उसके लिए पाँच सौ रुपये लगेंगे प्रत्येक सब्जेक्ट में। और अगर आप किसी एक क्वेश्चन का रिवैल्यूएशन करवाना चाहते हो, रीचेकिंग करवाना चाहते हो, तो उसके लिए पर क्वेश्चन आपके हंड्रेड रुपये लगेंगे स्टूडेंट्स। ठीक है, तो ये तभी तो पता चलेगा जब आंसर की के अकॉर्डिंग अपना रिजल्ट मेंटेन कर लोगे। इसलिए मैं आपको बता रहा था कि रिजल्ट पहले से ही आप अपना बना लीजिए और फिर हम चैलेंज कर देंगे, बिकॉज cbse इस मूड में नहीं है कि ज़्यादा टाइम आपको इसके लिए देगी। इसलिए पहले बता रहा हूँ कि आप ये रिजल्ट अपना पहले से मेंटेन बना के तैयार कर लो। उम्मीद है स्टूडेंट्स ये इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आई होगी, और अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो स्टूडेंट्स एक लाइक बनता है, और अगर आप नए आए हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, बिकॉज मैं लेके आऊँगा आपके लिए ऐसी ही important information. Thank you students, bye bye.